नमस्कार, स्वागत है आपका enn bharat में और मैं हूं आपके साथ ज्योति। राजस्थान की 199 सीटों पर बीजेपी ने 115 सीटों पर जीत हासिल करके स्पष्ट बहुमत हासिल कर लिया है। कांग्रेस को 69 सीटों पर जीत मिली, जो कि कांग्रेस के लिए काफी निराशाजनक है। पूरे चुनाव प्रचार के दौरान कांग्रेस दावा कर रही थी कि उन्होंने जनता के भले के लिए काम किया है, जनता को गुड गवर्नेंस दी है, कांग्रेस की सरकार रिपीट होगी, रिवाज बदलेगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। कांग्रेस भले ही कुछ भी कहे, लेकिन राजस्थान की जनता ने आने वाले पांच सालों की सत्ता की बागडोर बीजेपी के हाथों में सौंप दी है। कांग्रेस के मौजूदा मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने भी राज्यपाल को अपना इस्तीफा सौंप दिया है। अब ये तो सभी को पता है कि राजस्थान में बीजेपी का कोई भी सीएम फेस नहीं था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और कमल के फूल पर ही बीजेपी ने चुनाव लड़ा था। तो अब जो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण सवाल है वो ये है कि सत्ता की कुर्सी पर कौन काबिज होगा, बीजेपी किसे अपना मुख्यमंत्री बनाएगी। राजस्थान में बीजेपी के मुख्यमंत्री पद के लिए पहला नाम तो राजस्थान की दो बार मुख्यमंत्री रह चुकी वसुंधरा राजे सिंधिया का ही आता है, लेकिन उनके बारे में कहा जा रहा है कि वह शायद आला कमान की पसंद नहीं है। चुनाव प्रचार के दौरान बीजेपी ने जिस तरह से उन्हें साइडलाइन किया था, उससे साफ जाहिर हो रहा था कि बीजेपी आला कमान अब वसुंधरा राजे पर अपना भरोसा नहीं जताना चाहता है। हालांकि चुनाव के अंतिम समय में वसुंधरा राजे काफी ज्यादा एक्टिव भी नजर आई थी, इसीलिए ये सवाल उठ रहा है कि वह नहीं तो कौन राजस्थान का मुख्यमंत्री बनेगा। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम आपको बताते हैं वो नाम जो सीएम पद के लिए वसुंधरा राजे के अलावा सामने आ रहे हैं। वसुंधरा के अलावा सीएम की रेस में पहला नाम है दिया कुमारी, जिन्होंने हाल ही में जयपुर शहर की विद्याधर नगर से विधानसभा का चुनाव जीता है। राजघराने से संबंध रखने वाली दिया कुमारी को सीएम के रूप में देखा जा रहा है। हालांकि चुनाव के वक्त सीएम वाले सवाल पर दिया हर बार केवल इतना ही कहती थी कि पार्टी का जैसा आदेश होगा वही काम किया जाएगा। मतगणना से पहले आए एग्जिट पोल में दिया कुमारी को सीएम पद के तौर पर पाँच फीसदी लोगों ने अपना पसंदीदा उम्मीदवार बताया था। दूसरा नाम है तिजारा विधायक बाबा बालकनाथ का। राजस्थान में बीजेपी सांसद और महंत बालकनाथ का वैसा ही जलवा है जैसा यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ का है। कई लोगों का मानना है कि यूपी की तर्ज पर ही बीजेपी महंत बाबा बालकनाथ को राज्य का सीएम बना सकती है। मतगणना से पहले आए एग्जिट पोल में महंत बालकनाथ को 10 फीसदी से ज्यादा लोगों ने सीएम के रूप में उन्हें अपनी पसंद बताया है। तीसरा नाम है गजेंद्र सिंह शेखावत का। केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत को भी राजस्थान के सीएम के तौर पर देखा जा रहा है। जोधपुर लोकसभा से सांसद गजेंद्र सिंह शेखावत की राजस्थान में अच्छी पकड़ है। शेखावत ने खुद चुनाव नहीं लड़ा, लेकिन माना जा रहा है कि अगर बीजेपी उन्हें अपना सीएम बनाती है तो वो करणपुर विधानसभा सीट पर होने वाले उपचुनावों में उतर सकते हैं। दरअसल करणपुर सीट पर मतदान से पहले कांग्रेस प्रत्याशी का निधन हो गया, इस वजह से राज्य की 199 सीटों पर ही मतदान हुआ था।
राजस्थान में बीजेपी के सीएम के लिए एक नाम किरोड़ी लाल मीणा का भी चल रहा है। किरोड़ी लाल मीणा जमीन से जुड़े नेता हैं। राजस्थान में गहलोत सरकार के खिलाफ किरोड़ी लाल मीणा लगातार आवाज उठाते रहे हैं। किरोड़ी लाल मीणा के बीजेपी के शीर्ष नेताओं के साथ अच्छे संबंध भी रहे हैं। साथ ही कल से लेकर आज तक सोशल मीडिया पर हैशटैग किरोड़ी लाल सीएम बनाओ हैशटैग काफी ट्रेंड कर रहा है। ऐसे में अब देखना काफी दिलचस्प हो जाता है कि बीजेपी आला कमान इन पांच नामों में से किसके हाथों में राजस्थान की बागडोर सौंपती है। इन पांच नामों में आपका पसंदीदा मुख्यमंत्री उम्मीदवार कौन है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। नमस्कार।